जोहार जय मुलियोसी मैं संकेत और आप देखरे मन टीवी भारत का लोकतंत्र चार प्रमुक स्थंबों पर खड़ा है जिन में प्रचार माध्यम एक महत्वपूर्ण स्थंबा है इसे सविधान के आर्टिकल 19 के तहट आजादी दी गई है यहाई इसलिए कि वह जनता की आव जार माध्यम बनकर रह गया है जो 85 फीसदी मुलिवासी बहुजनों के विरोध में बनने वाली नीतियों को उन तक पहुंचा ही नहीं रहा देश के एक बड़े तपके को हाशिये पर रखकर भारत का मेडिया 24 घंटे कैसे चल पाता है यह ज्यादा चिंतनिय विशय नहीं ह दरसल वहाँ उनसे जुड़ी खबरों को अपने चैनलों में अखबारों में या पत्रिकाओं में जगई नहीं देता ज्यादा चिंतनिय विशय तो यह है कि जिन 85 फिसदी लोगों की खबरों को आज तक इस मेडिया ने छुपाने का काम किया वही 85 फिसदी लोग इस मेडिया को क्यो देख और पड़ रहे हैं इसका जवाब शायद यह है कि उनके पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है लेकिन सोशल मेडिया के आजाने के बाद से यह समस्या थोड़ी बहुत कम होती हुई या हल होती हुई दिखाई दे रही है फिलहाल सूपरिम कोट ने टीवी चैनलों को लेकर जो कहा है वह जान लेते हैं किसी समाचार या घटना को प्रस्तुत करते हुए कई बार नाहक ही विवाद या संसनी खेज शक्ल देकर पेश करने से नहीं हिचकते शायद उन्हें यह पता होता है कि अगर वे इसके लिए कटगरे में खड़े भी हुए तो जुर्माने की निर्धारित अधिकतम राशी उनके लिए बहुत कम है सुप्रिम कोट ने एक याचिका पर सुनवाई के दवरान कहा कि सं 2008 में ही तैनियमों के तहत अब भी महज एक लाख रुपे का जुर्माना नाकाफी है और जुर्माने का अनुपातिक सम्मंद चैनल के विवादित कारेक्रम से होने वाली कमाई से होना चाहिए लायू लौ के अनुसार चीप जस्टिस डीवाई चंद्रचूड ने कहा कि आप जो जुर्माना लगाते है वो क्या है टीवी चैनल एक कारेक्रम में विग्यापन से कितना कमाता है किसी भी टीवी चैनल के पास आपके सुवनियामक तंत्र का अनुपालन करने के लिए कोई प्रेरना ही नहीं है और यदि उलंगन के लिए आप एक लाख रुपए का जुर्माना लगाने जा रहे है तो बात ही क्या है CJI ने कहा कि विवादित समाचार प्रसारित करने के लिए टीवी चैनल उपर लगाया गया जुर्माना 2008 में तै किये गए एक लाख रुपए के जुर्माने के बजाए उनके द्वारा अरजित किये जा रहे मुनाफे के अनुपात में होना चाहिए केवल ऐसे जुर्माने ही टीवी चैनल उसे जिम्मेदारी के साथ काम करवा सकते हैं भारत के मुख्य नयाधिश की अगवाई वाली तीन नयाधिशों की पीट बॉम्बे हाई कोट के 2021 के एक फैसले को चुनोती देने वाली एन डी एन बी डी एक की याचिका पर सुनवाई कर रही थी जिसमें टीवी चैनलों के सुवनियमन के अप्रभावी होने के बारे में प्रतिकूल टिपनिया की गई थी बॉम्बे हाई कोट ने माना था कि मिडिया ट्रायल से पुलिस के अपराधिक जांच में हस्तक्षेप होता है और किनी वेक्तियों की मौत से जुड़ी घटनाओं की रिपोर्टिंग करने के लिए मिडिया को दिशा निर्देश जारी कर देने चाहिए शिर्ष अदालत ने कहा कि स्वनियामक तंत्र ही प्रभावी होना चाहिए सीजे आई ने कहा कि वे टीवी चैनलों के वी नियम को मजबूत करने के लिए दिशा निर्देश जारी करेंगे हाई कोट यानि बॉम्बे हाई कोट उस समय अभिनेता सुषान सिंग राजपूत की मौत के मामले में मिडिया ट्रायल पर सवाल उठाने वाली याचिका ओपर सुनवाई कर रहा था गौरतलब है कि कुछ साल पहले अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की मौत की खबरों की प्रस्तूती के दवरान टीवी चैनलों पर उन्माद पैदा करने के आरोप लगे थे उसके बाद बॉंबे हाई कोट ने टीवी चैनलों के सुवनियमन को नाकाफी बताते हुए इसे सक्थ बनाने की बात कही थी सही है कि मिडिया के अन्यमाध्यमों की तरह टीवी चैनल भी समाचारों को जनता तक पहुचाने का एक अहम जरिया होते है इसलिए संभव है कि उनके खिलाफ सक्थी की कवायत को अभिवेक्ती को भी बाधित करने की कोशिश के तौर पर देखा जाए लेकिन इसके महत्व को कायम रखने की जवाब देही खुद टीवी चैनलों पर भी है सवाल है कि टीवी चैनलों की वहाँ हद क्या हो ताकि पत्रकारी ताकि गरी मा बची रहे और आम लोगों का विवेक और ज्यान भी सम्रुद्ध हो उसके आधार पर वे किसी सही निश्कर्शतक पहुँच पाए काईदे से स्वानियमन के जरिये टीवी चैनलों को खुद ही यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उनकी निश्पक्षता कटगरे में न खड़ी हो आए दिन किसी खास समाचार की प्रस्तूती को लेकर कुछ टीवी चैनल इस तरह आकरामक दिखाई देते हैं कि लोग मुद्दे के वास्तविक संदर्व से दूर होकर भ्रमित हो जाते हैं इसका प्रभाव कई बार सम्वेदन शिल स्तितिया पैदा कर देता है हाला कि कुछ टीवी चैनलों की इस प्रकृती पर लगाम लगाने को लेकर स्वन यामक तंत्र के साथ साथ ठोस पहल के लिए आवाजे उठती रही है लेकिन इस दिशा में अब तक हुए प्रयासों के नतीजे आधे अधूरे ही रहे है इसलिए शिर्ष अदालत की इस राय की वजह समझी जा सकती है कि जब तक नियमों को कडाई से लागू नहीं किया जाएगा तब तक टीवी चैनलों के लिए उन पर अमल करने की बाध्यता नहीं रहेगी